पिछले दिनों जब पूर्व एचआरडी मिनिस्टर Ramesh Pokhriyal Nishank सदन से निकलकर बाहर खड़े होकर अपनी गाड़ी के इंतजार में थे, तब वे निपट अकेले एक ओर खड़े थे। मंत्री रहते जब वे संसद से बाहर निकलते तो पत्रकारों और छायाकारों के हुजूम से घिरे रहते थे। एक सीनियर फोटो जर्नलिस्ट उनके पास गया और हौले से पूछा, सर, वे दिन याद हैं आपको जब आपके आसपास इतनी धक्का मुक्की होती थी कि चलने का रास्ता भी बमुश्किल मिलता था? Nishank हौले से मुस्कुराए और बोले, तब की बात और थी, तब मेरे पास जिम्मेदारी थी। वहीं पास रविशंकर प्रसाद भी खड़े थे, यूं ही बेहद तन्हा, आसपास उनके भी कोई नहीं था। उस फोटो जर्नलिस्ट ने उनसे भी हेलो कहा पर सवाल नहीं पूछा। उन्हें मालूम था कि दर्द तो इन सब का एक ही होगा।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।